यह मत कर所 दोस्ता चीछ चनल में का स्वागतोस दोस्तों ज्यात्ता से महीलाईं होते हं डील लटके होते हैं लेकिन докум काफिक और नोप और गरी उप्याकर करके वो परिशांट हो जाती है लेकिन अस्तर जैसे का तर्साहियसा न बताएं घरेले का इस साहता है अगर जिन महिनाओं का अस्तन लटका हुआ धीला है तो इसे में इसका प्रेव करके आपने अस्तन को टाइट गोल कर सकती हैं तो आएए जानते हैं तो इसलिए दोस्तों हमारे वीडियो में आप अन्तक बने रहे हैं अगर आपका भी असन लटका हुआ ऐसे में आपको एकसराइज़ की काफि जरूर्ड होता है को सकरते हैं तो लटका होता है इसलिए उनको को छिष्टर का प्रयोग करना चाहिए करना चाहिए हैं अपने अस्तनों को आप अपने पानी से मसाज कर सकते हैं इसे में के अस्तन में का अस्तन का ब्लड शर्प्रेशन तेज हो जाएगा जिसे जिसे उनका टाइट होने लगेगा और इसी के साथ बर्व से आप से काई भी कर सकते हैं और नहाते समय एक बार तो का उनको ध्यान देना चाहिए कि अगर आज वो ठंडे पानी से नहाती है तो कल उनको गरम पानी से नहाने से अच्छा होगा अपने अस्तनों को एक दिन ठंडे पानी से धूले और दूसरे दिन गर्म पानी से ऐसा करने से अस्तन में कासी सुधार रायगा वह ब्लड आस्तनों में ब्लड शर्प्रेशन तेज हो जाएगा जिसके वजह से वह टाइट और घूल होने लगेगा अस्तनों पे एक लिक बना कर आप इस से अ झाल कर सके हैं जैसे मैं अंडे के करने के पास यह सुख जाता है उसे अच्छी तरह से भूल लेते हैं ऐसा प्रती दिन करने से हफ्ते भरों में आपको लगेगा कि आपका असन पहले से टाइप हो चुका है तो दोस्तों आता करता हूं आप स्वास्थ हो अगर दोस्तों हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरू करें क्योंकि दोस्तों हम हमारे चैनल पर हेल्थ से संबंदित साल जनकारियां देते हैं